आज रातरी लगबग एक बजे के आसपास हम लोगों को सोचना मिली कि मिर्जा मुराद कछवां बॉर्डर पर जीटी रोड पे एक एक्सिडेंट हुआ है जिसमें की एक ट्रैक्टर जिसमें 13 लोग सवार थे जो की जनपद भदोही से जा रहा था और बनारस की तरफ जा रहा था उसको पीछे से एक ट्रक ने टक्कर मारी है जो की अनियंत्रित हो चुका था ततकाल इस सूचना पर हम सभी लोग वहां मौके पर पहुँचे और वहां पर जो भी बचाव का कारे शुरूर किया गया उन 13 लोगों में से 10 लोगों की मृत्तिय हो गई और तीन जो घायल हुए उनको ततकाल इलाज के लिए बेच्चु भिजवा दिया गया है ये सभी 13 लोग जनपद और भदोही में काम करते थे लिवर का और आज रात्री में धलाई का काम करके वापस अपने गाउं जो की मिर्जा मुराद में पढ़ता है बनारस में वहां लोट रहे थे और ये सब ही लोग वही मिर्जा मुराद के रहने वाले हैं इसमें जो शव हैं दस लोगों के उसको कब्जे में लेके मौर्चरी भिजवा दिया गया है घायलों का इलाज बेच्चिव में चल रहा है जहां उनकी स्थिती सामाने बताई जा रही है FIR दर्ज की जा रही है आगे की आवश्यक कानूनी कारवाई कराई जा रही है मौके पर शांती वर्ष्था कायम है